स्वागत है आपका अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरे प्रिय साथियों, उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों का तैयारी बहुत अच्छा से चल रहा होगा। साथियों, आज EVS का सेट फोर है और इस सेट फोर में हम लोग हमेशा की तरह कुल तीस प्रश्न पढ़ने वाले हैं, जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वीवीआई क्वेश्चन है। हालांकि सारे के सारे मेरा बताया हुआ क्वेश्चन, दिया गया क्वेश्चन इम्पोर्टेंट होते हैं और ये भी वेरी वेरी इम्पोर्टेंट है, इसलिए किसी भी क्वेश्चन को आप मिस नहीं कीजिएगा। कोशिश यही आप करिए कि कोई भी क्वेश्चन आपसे मिस ना हो, कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। इसके लिए आपको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। ये TANWEER SIR जो चैनल है, जो आपका प्यारा सा यूट्यूब चैनल है, इसको आप सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन यानी घंटी जो रहता है उस पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होगा आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। और आप प्ले लिस्ट में जाकर ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वाला जो है बना हुआ है उसको जाकर आप उसमें सारे के सारे वीडियो देख सकते हैं। चलिए हम देखते हैं हमारा EVS का सेट फोर का आज पहला नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। पहला नंबर क्वेश्चन कहता है, संचार का सबसे लोकप्रिय साधन है। संचार का मतलब आपको पता है कि बात करना होता है। तो संचार का सबसे लोकप्रिय साधन क्या है भाई? ऑप्शन नंबर ए दिया है सार्वजनिक टेलीफोन, बी दिया है मोबाइल फोन और सी दिया है वॉकी टॉकी और डी दिया है रेडियो। तो संचार का सबसे लोकप्रिय साधन है option number B mobile phone. Option number B mobile phone, यही इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्वेश्चन नंबर दो, बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है? क्या कहता है, बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है? ऑप्शन नंबर ए है पूर्वी बिहार, बी है पश्चिमी बिहार, सी में है दक्षिणी बिहार और डी में है उत्तरी बिहार। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्वी बिहार। बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है? तो वह पूर्वी बिहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Three number question कहता है गार्डन सिटी की अवधारणा किसने विकसित की? क्या कहता है क्वेश्चन, गार्डन सिटी की अवधारणा किसने विकसित की थी? ऑप्शन नंबर ए है एबेनेजर हावर्ड, बी है विलियम, सी है नेपोलियन तृतीय और डी में है हॉसमन। तो इसका राइट आंसर होगा option number A. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा एबेनेजर हार्वर्ड।
गार्डन सिटी की अवधारणा एबेनेजर हावर्ड ने विकसित की थी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Four number question क्या कहता है कि गिरमिटिया किसे कहा जाता है? क्या कहता है? गिरमिटिया किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए में है अनुबंधित मजदूर को, बी है रोगियों को, सी है छिपकली को और डी में है अंग्रेजों को। तो इसका सही आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer, गिरमिटिया अनुबंधित मजदूरों को कहा जाता है। चलिए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि five number question. Five number question कहता है अनामी दल का संस्थापक, क्या कहता है? अनामी दल का संस्थापक था, यानी कौन था? खाली स्थान छोड़ दिया, इसमें से कौन था? ऑप्शन नंबर ए है जेंगुएन आई, बी में है ए ओ ह्यूम, सी में है महात्मा गांधी और डी में है सुभाष चंद्र बोस। तो इसका भी राइट आंसर हो जाएगा option number A. Option number A ही इसका भी सही आंसर हो जाएगा कि अनामी दल का संस्थापक जेंगुएन आई था। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Six number question क्या कहता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना, क्या कह रहा है? राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना वर्ष में हुई थी, मतलब किस वर्ष में हुई थी, किस वर्ष में हुई थी? ऑप्शन नंबर ए दिया है 1924, बी में है 1925, सी में है 1926 और डी में है 1927। तो इसका राइट आंसर होगा option number B. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा 1925। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना 1925 ईस्वी में हुई थी। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven. Seven number question क्या कहता है? निम्न में से कौन उपभोक्ता उद्योग है? क्या कह रहा है? निम्न में से कौन उपभोक्ता उद्योग है? ऑप्शन नंबर ए है चीनी, बी में है सीमेंट, सी में है अबरक, डी में है लोहा इस्पात। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। Option number A is the right answer. चीनी एक उपभोक्ता उद्योग है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। आठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है तो ऑप्शन नंबर ए है दिगबोई, बी में है झरिया, सी में है घाटशिला और डी में है जादूगोड़ा। तो इसका राइट आंसर होगा option number D. Option number D is the right answer, Jadugora. Uranium का प्रमुख उत्पादक स्थल कौन है? तो जादूगोड़ा है। जादूगोड़ा यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। नौ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? हैच्यूर विधि, क्या कहता है? हैच्यूर विधि से काफी आकर्षक एवं सजीव दिखती है। मतलब क्या?
आखिर क्या है जो हैच्यूर विधि से काफी आकर्षक एवं सचिव सजीव दिखती है? ऑप्शन नंबर ए है ग्लोब, बी है मॉडल, सी में है मानचित्र, डी में है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer, मानचित्र। हैच्यूर विधि से मानचित्र काफी आकर्षक एवं सजीव दिखती है, मतलब ऐसा लगता है कि उसमें जान है, दिखने से लगता है कि वह जानदार है, सजीव है, निर्जीव नहीं है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, दस नंबर क्वेश्चन कहता है कर्नाटक में खाली स्थान मुख्य रोपण फसल है। कर्नाटक में कौन सा फसल मुख्य रोपण फसल है? ऑप्शन नंबर ए है जूट, ऑप्शन नंबर बी है कहवा और सी है अभरक और डी में है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number B. Option number B is the right answer, कहवा। कर्नाटक में कहवा मुख्य रोपण फसल है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि संघ सरकार का उदाहरण है। संघ सरकार का उदाहरण है क्या? तो ऑप्शन नंबर ए है अमेरिका, बी है ब्रिटेन, सी में है चीन, डी में है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer. America संघ सरकार का उदाहरण है, वह अमेरिका है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह नंबर क्वेश्चन कहता है यूनाइटेड जनता पार्टी का गठन कब हुआ? क्या कह रहा है? यूनाइटेड जनता पार्टी का गठन कब हुआ? ऑप्शन नंबर ए है 1922, बी है 1999, सी है 2000, डी है 2004। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा भाई? Option number B is the right answer. United Janata Party का गठन 1999 ईस्वी में हुआ। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? कह रहा है भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? ऑप्शन नंबर ए है बिहार, ऑप्शन नंबर बी है पंजाब, सी में है गोवा और डी में दिया है हरियाणा। तो इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer, Goa. Bharat में गोवा राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह। <clears throat> चौदह नंबर क्वेश्चन कहता है किस क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है? क्या कह रहा है क्वेश्चन कि किस क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है सेवा, बी में है कृषि, सी में है उद्योग, डी में है कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option number C is the right answer. उद्योग क्षेत्र को द्वितीयक क्षेत्र कहा जाता है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नांकित में कौन प्राकृतिक आपदा है? निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है, मतलब प्रकृति के द्वारा उत्पन्न इसमें से कौन सा आपदा है? ऑप्शन नंबर ए है आग लगना, बी है बम विस्फोट, सी है भूकंप, डी है रासायनिक दुर्घटना। आपने हमेशा देखा है और इससे पहले भी इस तरह के क्वेश्चन आए हुए हैं, इसलिए आप समझ गए होंगे कि भूकंप ही है जो प्राकृतिक आपदा है, मतलब नेचुरल रूप से ये आता है, नेचर के द्वारा आता है। Option number C is the right answer. भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है। आग लगाना ये मा, लगना मानव निर्मित हो गया, बम विस्फोट मानव निर्मित हो गया और रासायनिक दुर्घटना ये भी मानव निर्मित हो गया, मतलब मनुष्यों के द्वारा इस तरह का आपदा होते हैं। लेकिन भूकंप एक ऐसा आपदा है जो प्राकृतिक आपदा है, इसलिए इसका right answer C, option number C भूकंप हो जाएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है वियना कांग्रेस के द्वारा फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना की गई थी? वियना कांग्रेस के द्वारा फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना की गई थी? ऑप्शन नंबर ए है Habsburg, Habsburg, option number B है आर्लिया, सी है बुर्बो और डी है जारशाही। तो इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer. Bourbon. Vienna Congress के द्वारा फ्रांस में बुर्बो शासक वंश की पुनर्स्थापना की गई थी। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन कहता है जमशेद जी टाटा ने, क्या जमशेद जी टाटा ने Tata iron and steel company, क्या Tata iron and steel company की स्थापना कब की? ऑप्शन नंबर ए है अठारह सौ चौवन, बी है उन्नीस सौ सात, सी है उन्नीस सौ पंद्रह और डी में है उन्नीस सौ तेईस। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Option number B is the right answer, उन्नीस सौ सात। जमशेद जी टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना उन्नीस सौ सात में की।
चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है, अलेक्जेंड्रिया नामक पहला विश्व बाजार किसके द्वारा स्थापित किया गया था? क्या करा है? अलेक्जेंड्रिया नामक पहला विश्व बाजार किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए है पोरस, बी है अकबर, सी में है सिकंदर और डी में है मोहम्मद गौरी। तो इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer, Sikandar. Alexandria नामक पहला विश्व बाजार सिकंदर के द्वारा स्थापित किया गया था। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कहता है, पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? क्या करा है? पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन नंबर ए है वनोन्मूलन, बी है गहन खेती, सी है अति पशुचारण, डी है अधिक सिंचाई। तो इसका राइट आंसर होगा option number D. Option number D is the right answer, अधिक सिंचाई। पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण अधिक सिंचाई है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। बीस नंबर क्वेश्चन कहता है, बिहार के किस जिले में नहर सिंचाई का मुख्य साधन है? क्या कह रहा है? बिहार के किस जिले में नहर सिंचाई का मुख्य साधन है? तो ऑप्शन नंबर ए है रोहतास, ऑप्शन नंबर बी है सीवान, सी है गया और डी है पश्चिमी चंपारण। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option number A is the right answer, option number A Rohtas. Bihar के रोहतास जिले में नहर सिंचाई का मुख्य साधन है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस नंबर क्वेश्चन कहता है, कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है? क्या कह रहा है? कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है रोहतास, बी में है दरभंगा, सी में है अररिया, डी में है चंपारण। तो इसका राइट आंसर होगा option number B. Option number B is the right answer. Option number B is the right answer, Darbhanga. Kusheshwar Sthan Darbhanga जिला में स्थित है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस। बाईस नंबर क्वेश्चन कहता है, अभ्रक का उपयोग किस उद्योग में अधिक किया जाता है? क्या कह रहा है? अभ्रक का उपयोग किस उद्योग में अधिक किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, विविध इलेक्ट्रॉनिक यानी विद्युत उपकरण में। ऑप्शन नंबर बी है जल उपकरण में, ऑप्शन नंबर सी है वायु उपकरण में, या डी है कहता है कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer, option number A.
विविध इलेक्ट्रॉनिक विद्युत उपकरण अभ्रक का उपयोग विद्युत उपकरण यानी विविध इलेक्ट्रॉनिक में अधिक किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस, तेईस नंबर क्वेश्चन कहता है भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? क्या कह रहा है? भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए है प्रधानमंत्री, बी में है राष्ट्रपति, सी में है उपराष्ट्रपति और डी में है लोकसभा। तो इसका सही आंसर होगा option number B. Option number B is the right answer, राष्ट्रपति। भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? क्या कह रहा है कि बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? बिहार में कौन ऐसा जिला है जिसमें सभी हर, हर एक व्यक्ति का आय अधिक है? चलिए नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन देखते हैं, ऑप्शन नंबर देखते हैं। ए पटना, बी में है गया, सी में है शिवहर और डी में है नालंदा। तो इसका राइट आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer, Patna. Bihar के पटना जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पच्चीस नंबर क्वेश्चन कहता है आग से जलने की स्थिति में जले हुए स्थान पर क्या प्राथमिक उपचार करना चाहिए? आग से जलने की स्थिति में जले हुए स्थान पर क्या प्राथमिक उपचार करना चाहिए? मतलब आग से जल गया अगर उस स्थान पर सबसे पहले का पहला वाला काम क्या करना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए कहता है ठंडा पानी डालना चाहिए, बी कहता है गर्म पानी डालना चाहिए, सी कहता है अस्पताल पहुंचाना चाहिए, डी कहता है कोई नहीं। तो भाई अस्पताल तो बाद में आप पहुंचिएगा, सबसे पहले आपको करना क्या होगा, गर्म पानी भी नहीं डालना है, अस्पताल वाला तो हटा दीजिए, बाद में पहुंचिएगा। सबसे पहले प्राथमिक उपचार कर रहा है, इसलिए option number A is the right answer. Option number A is the right answer, ठंडा पानी डालना। आग से जलने की स्थिति में जले हुए स्थान पर ठंडा पानी डालना चाहिए, यानी प्राथमिक उपचार का ठंडा पानी डालना हो जाएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, छब्बीस नंबर क्वेश्चन कहता है रूसी क्रांति के समय शासक कौन था? क्या कह रहा है? रूसी क्रांति के समय शासक कौन था? तो ऑप्शन नंबर ए है निकोलस द्वितीय, बी है लेनिन, सी में है नेपोलियन बोनापार्ट, डी में है लुई सोलहवां। तो इसका राइट आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer. Option number A is the right answer, Nicholas द्वितीय। रूसी क्रांति के समय शासक निकोलस द्वितीय था। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कहता है बाल गंगाधर तिलक और खाली स्थान दे दिया है कौन होम रूल आंदोलन को शुरू किया। बाल गंगाधर तिलक और कौन होम रूल आंदोलन को शुरू किया। ऑप्शन नंबर ए है महात्मा गांधी, बी है जवाहरलाल नेहरू, सी में है सुभाष चंद्र बोस और डी में है एनी बेसेंट। तो इसका राइट आंसर होगा option number D. Option number D is the right answer. Annie Besant, Bal Gangadhar Tilak और एनी बेसेंट होम रूल आंदोलन को शुरू किया। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कहता है कांवर झील किस जिला में स्थित है। क्या कह रहा है? कांवर झील किस जिला में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए है दरभंगा, बी में है भागलपुर, सी में है बेगूसराय और डी में है मुजफ्फरपुर। तो इसका राइट आंसर होगा option number C. Option number C is the right answer, Begusarai. Kanwar झील बेगूसराय जिला में स्थित है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस। उनतीस नंबर क्वेश्चन कहता है उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैश्यूर विधि का विकास किसने किया था। क्या कह रहा है? उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैश्यूर विधि का विकास किसने किया था। ऑप्शन नंबर ए है लेहमान, बी में है कांडी, सी में है दोनों, डी में है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number A is the right answer. Option number A is the right answer. उच्च उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैसवीर विधि का विकास लेहमान ने किया था, मेहमान नहीं लेहमान। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस। तीस नंबर क्वेश्चन देखने से पहले मैं आपको फिर से एक बार याद दिला दूं कि मेरे प्रिय साथी, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आज पहली बार हैं या पहले भी आ चुके हैं और अभी तक मेरे चैनल को, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कीजिए और क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट में बताइए कि क्वेश्चन कैसा रहा और आप कितना जानते हैं, इसके बारे में भी आप ज़रूर बताइएगा। इसलिए हमारा जो है आपका जो है ऐसे ही सपोर्ट मिल रहा है, बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है और ऐसे ही आपका सपोर्ट मिले मैं उम्मीद करता हूँ। चलिए देखते हैं क्वेश्चन कहता है लौह अयस्क का उपयोग किस उद्योग में किया जाता है। लौह अयस्क का उपयोग किस उद्योग में किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है इस्पात, बी है वैद्युत, दोनों, सी में है दोनों, डी में है कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा option number A. Option number A is the Right answer option number A, लौह अयस्क का उपयोग इस्पात उद्योग में किया जाता है। चलिए मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे प्रिय साथियों, वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।